पापा मार रहे थे हो मुझे बेचने के लिए ले जा रहे थे ना समते में अपनी अंटी के आप आया चुप रहा थे ठाना विंदरावन के कोतवाली छेतर में कल्यूगी बाप द्वारा नावालिक किसोरी को बेचे जाने का मामला प्रकाश में आया है सूचना पर पहुची समाज सेविका डाक्टर लक्षमी गौतम ने स्थानिय पुलिस और बाल कल्यान समीथी को सूचना देकर फिलाहाल बچची को अपनी सुपॉर्टगी में ले लिया है जानकारी के एनुसार समाज सेविका डाक्टर लक्षमी गौतम को सूचना मिली थी कि एक युवग गोविन देव मंदर के समीप कैई वर्षों से भिछा वरती कर रहा है जिसके तीन लड़के और दो लड़कियां हैं जिसने अपनी पत्नी के स्वरगवास होने के बाद अपनी एक बेटी जिसकी उम्र 15 साल थी उसे शादी के नाम पर कहीं बेच दिया और दूसरी बेटी जो की नावालिक है उसे कहीं बेचने के लिए ले जा रहा है जिसकी सूचना उन्होंने ततकाल इस्थानिय पुलिस और पाल कल्यान समीती को दे दी सूचना पर पहुंची पुलिस ने नावाले किसोरी को डाक्टर गौतम की सुपूर्टगी में दे कर मामले की जांश शुरू कर दी है मेरे पास सभी लगभग 11 बजे के करीब यहां गोविंजी के फर्ष से शुक्ला जी है उनका फोन आया था कि यहां एक बिकारी काफी दिनों से रह राता और उसके कई बच्चे यहीं पैदा हुए थे और यहीं पले बड़े हैं इनोंने काफी बच्चों की देखवाल भी की जो बिकारी उसकी पत्नी 5-6 साल पहले मड़ चुकी है और वो बिकारी दारू आगे सारा दिन दारू पीता है उसके बड़े लड़किया है तो जो इदर दर गूमते रहते हैं महित्वपूर बात ही है कि उसके दो लड़किया है जिसमें बड़ी लड़की 14-15 साल के लगभ है और उसका उसने 5-6 दिन पहले उसे किसी को विवा के नाम पर बेच दिया या क्या कर दिया मालूम नहीं उसकी छोटी बेटी ने बताया कि मेरे पापा ने पैसे लिए थे जहां मेरी बेहन को बेजा है और आज इस छोटी बच्ची को बेचने के लिए वो ले जा रहा था है इस विशह की जानकारी जो बाल कर लिए समिती के उच्चा देकारी है लगनो में भी दिये धिये लिली आसा बात कर लिया और मैं समझती इस बच्छी को और इस बच्चे को जहां भी इनको सुरक्षा मिलेगी बाल कर लिया समती जो प्रशाशन की वेवस्ता है वह किसी बंदे को से शादी कराई है और शादी के नाम पर उस लड़की को बेचै हुआ है एक तरह से जो ये बता रही है और छठी करा में किसी जगए घर में ले जाके उसके फेरे बेरे करा हैं और आज इस बच्ची को ये बच्ची बता रही है कि पड़सव मेरा पापा किसी से बात कर रहा था कि एक लड़की तो इंतिजाम कर दिया दूसरी लड़की को भी मुझे बेचना है और आज सुबह इसको तयार करके वो ले जा रहा था चेत्रिय जो हमारे भाई है शुकला ज कि क्या नाम है आपका क्या नाम है तो पुलां जी आज जो इस से यह आई या याप क्यों आए क्या मामला आप पुरा पापा मार रहते हो मुझे बेचने के लिए ले जा रहे थे ना समते मैं अपरी अंटी के आप रहा चुप ए पिर पापा आए फरे मिलने बुलाने आए अंकल जी आए, फिर उंकल जी ना अंटी को बलाया था पापा, आपके साथ मादा पीडी भी करते हैं तो आपको भीचने भी लिए आ लएते हैं कितने भाई बेने बैच थ यह तो पाच बैन भाई हैं हाँ हाँ खाँ बेची तो शटीगरा पर हाँ क्या नमता है उसकी बेंगा आपकी बेंगा पूजा किसको बेची है शटीगरा में